बोले नाथ और पारवती के बेटे बाबा बालकनाथी जिने हम कोनाहारी भी कहते हैं। मुद्पीन की सर्व स्पेश्ट कलाकारी का मुडल भेट किया है। और ये दर्शाता है कि आस्था के ऊपर और कुछ भी नहीं है। उत्तर भार्त का परसिद सिद्पीठ बाबा बालकनाथ मंदिर और यहां इनको जेवर्शिद या पोनाहारी के नाम से जाना जाता है। कहते हैं कि जब इंसान को किसी का कोई भी सहारा ना हो बाबा जी उनको अपनी शर्ण में ले लेते हैं धले ही वो किसी भी जाती का क्यों ना हो। उनकी हर मुश्किलों का हल करते हैं और उन्हें सही मार्गदिशा दिखाते हैं और बाकी की जिंदगी उनकी कुश्यों से भर जाते हैं ये मैं नहीं कह रहा आने वाले हर भक्त को अगर आप पूछेंगे तो ये बाते आपको दोहरा देगा हम बहुत भागशाली हैं कि बाबा बालकनाजी की जर्मसली हमारे देश में ही है लेकिन बाबा बालकनाजी के किसे भार्त में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में उनके चट्चे और उनके भग्त वहां पर बैठे अपनी मनुकामना पूरी होने का दावा करते हैं और जब उन की मनत पूरी हो जाती है तो और उनकी जोलियां खुश्यों से बाबा जी घर देते हैं और फिर अपनी मनत पूरी होने की खुशी में अपने देश वापस आते हैं और जोल नगाडे के साथ कई संगों को साथ लेकर बाबा बालकना जी की दर्शन के लिए दंडोत करते हुए और हाथ जोड़ कर शुकराना करते हुए बजन काते हुए बाबा बालकना जी के दर्शन के लिए जोड़ सिद्गुपा में पहुंचते हैं और फिर भगत हमेशा के लिए तन मनत से बाबा जी के साथ जुड़ जाते हैं और ऐसा ही किसा एक बाबा जी के भगत का है जिसने अपनी सभी मुश्किलों को बाबा जी के सामने अर्पन कर दिए और बाबा जी की तन मन से सेवा करने लगा और करम भी जब बाबा बालकना जी अपने भगत की ऐसी साथना ऐसा करम ऐसी सची नियत से बाबा बालकना जी को जात करते हैं तो भले बाबा जी कैसे पीछे हर सकते हैं और उसे भगत की बाबा जी के हर मुश्किलों का हल कर दिया और इसी वर्ष दो हजार तेई में भकत जीश ने मनोकामना पूरी होने से सोने का सिंगासन चड़ाने की मनोकामना मागी थी और सोने का सिंगासन लेकर बाबा जी के ज्योत्तिक मनत पूरी करने पहुंचा आप जानकर हैरान हो जाओंगे कि हमारे जेश में 10 क्राम सोना लगभग 60-70,000 रुपे के बीच में होती है लेकिन बाबा जी के इस भक्त ने सारे रिकार्ड तोड़ दिये तकरीबन धाई किलो का सोना फिंगासन जिसकी कीमत लगभग 10 क्राम 75,000 से लगाई जाए ते ये एक करोड़ 62,50,000 रुपे का बनता है आप तह सकते हैं कि ये पोने दो करोड़ के करीब है तो आप ये अंदाजा लगाए कि उस भक्त की कितनी बड़ी मुश्किल को हल दिया होगा बाबा जी ने इसी साल 2023 से बाल जोगी बाबा बालकनात स्वरन सिंगासन पर रिराजेंगे सिद्पीट के इतिहास और बाबा बालकनात सक्षाद प्रत्मी की महंत शिरी शिरी एक हजार आथ राजेंदर गिरीजी महराज के सुधान और मंदी परशाशन के सिहोग के साथ बालकनात से पर्म परम और सक्षाद मूजी को स्वरन सिंगासन पर चड़ाया गया और शर्दालू के बारे में हमें इतना ही मालूम है कि उत्तर भारत की पर सिद्शिद्पीट जियोड़ सिद्व में पंजाब में एक सर्धालू के धाई किलो के सुने का सिंगासन भुक्त दान किया है और पहले वाले सोने के सिंगासन को मंदीर प्रस्ट ने लोकर में जमा कर लिया गया है इसके स्थान पर सरधालू की और से अर्पित किये गए नए सोने के सिंगासन पर बाबा बालकनाजी की मूर्पी को स्थापित कर दी गया है यहां से यह पता चलता है कि आफ्टा के आगे कुझ भी नहीं हो लेकिन जरूरत पढ़ने पर बाबा जी ही काम आए और उस वक्त जिसे समय आपके साथ कोई भी नहीं खड़ा रहा होगा और आपके पास खूटी खूडी भी नहीं होगी और फिर आपके किसने कंधे पर हाथ रख दिया था जिससे हम इस मुश्किलों के से तर गे जनी हम मनत मांग तो लेते हैं बाद में हम भूल जाते हैं लेकिन मनत मांगना बुरी बात तो नहीं है लेकिन मनत पूरी हो जाए तो हमें अपना सर जरूर वहां पर धुका कर आना चाहिए तो ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कुमेंट सेक्षन में जरूर बताएं अगर नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब जरूर कीजिए यदि आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो हमें लाइक और शेयर करना ना भूलें आप सभी को जै बाबा बलकना जीती जाए है